इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना, उधारी पर देने वाला एक कार्ड है ये, जो पचास हजार रुपये उधार देता है। किनको देता है? कोरोना के समय, कोविड के समय जो बेरोजगार हुए मजदूर, पिचके वाले, डोसे बेचने वाले, सुथार, कुमार, दर्जी, ये वेंडर जितने भी हैं, खोमचे वाले, लारी वाले, समझ गए, असंगठित मजदूर, उनके उनके लिए योजना है ये। शुरू कब हुई थी? बजट 21-22 में, यानी 2021 में शुरू की गई थी। कब की गई? 2021 में शुरू की थी। शुभारंभ किसने किया? उद्देश्य क्या था? लॉकडाउन में बेरोजगार हुए असंगठित और छोटे व्यापारियों, वेंडर, असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों, ठेला व्यापारियों को पचास हजार का ऋण देना। सारे आ जाएंगे जिनका खुद का कोई न कोई काम था और लॉकडाउन की वजह से वो बंद हो गया। सबको नहीं था, यूं नहीं था कि कोई मिल में काम करने वाले को दिया जा रहा है, नहीं, कोई मिल में रेगुलर काम पे लगा हुआ है, वेतन भोगी, उसको नहीं था। जिसका खुद का काम था उनको दिया जा रहा है। व्यापारी, व्यापारी कौन से? कोई भी व्यापारी, छोटे व्यापारी दुकान लेके बैठे हैं, कोई परचून की दुकान लेके बैठा है, कोई चाय की दुकान लेके बैठा है, कोई पान की दुकान लेके बैठा है, धोबी है, नाई है, इनके लिए था। इसमें एक शब्द आता है वेंडर्स के लिए। वेंडर्स का मतलब ठेले वाले, गली में घूम घूम कर बेचने वाले, सामान बेचने वाले। कितने हजार रुपए? पचास। प्रश्न अभी रीट में भी आया था, फिर आएगा, आ सकता है। विशेषताएं क्या थी? कोरोना संक्रमण से बेरोजगार हुए नागरिकों को कितने रुपए? पचास हजार रुपए तक का ऋण। ऋण के लिए गारंटी नहीं, आवश्यकता नहीं है।
लेकिन कुछ शर्तें इसकी ऐसी थी कि बेचारा आम आदमी जो आम वेंडर या वो नहीं पहुंच पाता था, कुछ शर्तें ऐसी थी। बाकी अगर सामने वाला देने वाला चाहे ना, जिनको जो सेटअप बता रखा था कि आपको क्या क्या किस किस को देना है, तो, तो वो दे सकते थे उनको। कई ऐसे मेरे परिचित में वो घूमे घूमे नहीं मिला आखिर में उनको। आगे आएगी अभी शर्तें, देखो थोड़ी अजीब सी शर्तें हैं इसकी। बाकी बहुत जनों को मिला है, कैंप लगे थे इसके, जो प्रमाण पत्र देना जरूरी है शहरी निकाय के द्वारा, सर्टिफिकेट देना जरूरी है कि ये वेंडर हैं। अगर नहीं भी है तो भी उनके लिए विकल्प था कि कैसे दिया जाए उनको। ब्याज मुक्त है ये, देखो गारंटी की आवश्यकता नहीं है और ब्याज मुक्त है, ब्याज नहीं देना। मॉनिट-, मॉनिटोरियम की अवधि तीन माह, ये क्या होता है? हम्म, आपने ब्याज, अ, ये ले लिया, ऋण है एक तरह से, लेकिन ब्याज मुक्त ऋण है, ब्याज मुक्त ऋण है, अनुदान नहीं है, ऋण है ये। ऐसी लाइन आ सकती है कि ये अनुदान है, नहीं ऋण है। अनुदान का मतलब क्या होता है? वापस नहीं देने, वापस देने हैं, वापस देने हैं, निर्धारित अवधि में वापस देना है। तीन महीने आप उन मौज मस्ती करो, उन पैसों का यूज करो आप। तीन महीने आपने कोई काम जैसे खत्म हो गया वो काम, उसको वापस स्टार्ट करना है तो आप तीन महीने तक आप उसको व्यवस्थित करो। फिर चौथे माह से लेकर के पंद्रह माह तक, पंद्रहवें महीने तक बारह समान किस्तों में बारह महीनों में उसका भुगतान करना। तीन महीने तक कुछ नहीं देना। मॉनिटोरियम अवधि तीन महीने है, तीन महीने तक आपको एक पैसा वापस नहीं देना है। आप अपना जो भी धंधा काम धंधा था वो वापस को सेट करो। चौथे महीने से आपको उस पैसों को बारह टुकड़ों में बांटना है और हर महीने एक टुकड़ा आपको जमा करवाना। तो पंद्रहवें माह तक, पंद्रह माह यानी हो गया ना, पंद्रह, चार, चार के बाद पंद्रह, बारह हो गए, बारह समान किस्तों में। अब अगर कोई नहीं दे पाता है तो वो अधिकतम अठारह माह में वो पैसा चुका सकता है, लेकिन उसके बाद उस पर ब्याज लगेगा। उसके बाद उस पर क्या लगेगा? ब्याज लगेगा, ब्याज लिया जाएगा।
समझ गए? उसके बाद क्या लगेगा? ब्याज। जैसे पीएम आवास योजना में था ना, छह लाख तक ब्याज अनुदान। अब पचास लाख का लोन लो, कोई दिक्कत नहीं। छह लाख तक का ही अनुदान है, उसके बाद आपको फुल ब्याज जो भी इंटरेस्ट होगा हाउस लोन का वो देना पड़ेगा। तभी तो निर्धारित अवधि भी थी उसमें। योजना का नोडल अधिकारी कौन है? जिला कलेक्टर है। नोडल कौन है? जिला कलेक्टर। ध्यान रखना है इसका। नगर निगम थी, नगर निगम अधिशासी अधिकारी, अभियंता यही था, एजेंसी यही थी। नगर निगम, नगर पालिका, अलग अलग जहां नगर पालिका में नगर पालिका, नगर निगम है नगर निगम, नगर परिषद है वहां नगर परिषद है। समझ गए? आसान है, दो चार बार पढ़ोगे तो पांच छह क्वेश्चन सही हो जाएंगे। कितने? पांच छह प्रश्न सही हो जाएंगे, आराम से सही हो जाएंगे। और है क्या अब इसमें इसको याद करने वाला है क्या? इक्कीस बाईस के बजट में मुख्यमंत्री द्वारा शुरू किया गया असंगठित व्यापारियों, वेंडर्स, ठेला व्यापारियां, खोमचा व्यापारी, गली में घूमने फिरकर बे-, सामान बेचने वाले, धोबी, नाई, ये छोटी छोटी दुकानें जो चलाते हैं वो बड़ी दुकानें नहीं। अब आप जब कोई बड़ा ब्रांड है मिठाई का बीकानेर का और वो कहें लो पचास हजार रुपये देना तो ना, उसको नहीं। सर्टिफिकेट नगर पालिका सर्टिफिकेट देगी उसको कि हाँ ये स्ट्रीट वेंडर हैं, उनके लिए। ये जूते पॉलिश करने वाले सारे जिनकी जो छोटे छोटे काम कर रहे हैं उनके लिए गारंटी नहीं है, लेने की आवश्यकता नहीं है, आप आओ पैसे ले जाओ, ब्याज मुफ्त है, ब्याज नहीं है, लेकिन कब तक? जब तक निर्धारित अवधि में चुका न दो तब तक ब्याज चुका दोगे, तब तक ब्याज नहीं है, उसके बाद ब्याज लगेगा। मॉनिटोरियम अवधि तीन महीने की, उसके बाद आपको, अ, पुनर्भुगतान करना शुरू करना है। नोडल कौन है? जिला कलेक्टर है। लाभार्थी का सत्यापन कौन करेगा? उपखंड अधिकारी द्वारा किया कि हाँ ये आदमी वही है जिसके लिए योजना शुरू की गई है, कोई अवसरवादी नहीं आएगा। टैक्सी वाले भी हैं इसमें, टैक्सी वाले भी इसमें हैं।
ऋण प्राप्ति के लिए आवेदन का कोई शुल्क नहीं है, आवेदन का कोई शुल्क नहीं है। पाँच लाख अभ्यर्थियों को पहले आओ पहले पाओ के आधार पर ऋण दिया गया। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर ऋण दिया गया। कितने लाख लोगों को? पाँच लाख लोगों को। तो इतनों को ही देना है, इतनों को ही देना है। लाभार्थी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के द्वारा ऋण राशि बैंक से निकाल सकता है। और कैसे निकालेगा? ये माध्यम दे रखा है। योजना का समस्त खर्च राज्य सरकार द्वारा वहन किया गया। पाँच लाख तक का ऋण, नहीं सॉरी, पाँच लाख लोगों को पचास हजार तक का ऋण पहले आओ पहले पाओ के आधार पर। जैसे क्या जसर गेट पे जो ग्वारनिया, ग्वारनिया समझते हो ना, कईयों को नहीं पता, ग्वारनिया, ग्वालिया नहीं, ग्वाली नहीं, ग्वाला नहीं, ग्वारनिया नहीं पता। ये जो मेकअप का सामान, बिंदी, लिपस्टिक और काजल, काली डोरी, लाल डोरी, धौली डोरी, जो गड्ढे ले, ले घूमती है ना, बड़ा अच्छा बड़ा लेके, वो भी उन, वो भी इसमें पात्र थे। इस योजना का लाभ उन्हीं व्यापारियों को दिया गया जिन्हें जो शहरी निकाय हैं, शहरी निकाय के द्वारा विक्रय हेतु क्या दिया, प्रमाण पत्र दिया या कोई आइडेंटिटी कार्ड दिया हुआ, हाँ ये बेचने वाला है। पहले नहीं, तुरंत तुरंत उसी दौरान मैं गया कि साहब मेरे लिए, मैं तो नाई हूँ, नाई की दुकान बंद हो गई, तो कि अच्छा ठीक है, कहाँ है दुकान, ये दुकान नाई की दुकान रजिस्टर्ड है लगभग सबकी, दिया ठप्पा मारा और ये सर्टिफिकेट। सर्वे के दौरान तो मतलब पहचान पत्र दिया जाएगा, बिना पहचान पत्र के नहीं मिलेगा, बिना पहचान पत्र प्रमाण पत्र के नहीं मिलेगा। नगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषद सर्टिफाइड, सर्टिफाइड करेगा कि हाँ ये आदमी ये काम करता है, पिचके की दुकान है इसके, गाड़ा लगाता है पिचके।
सर्वे के दौरान चयनित वेंडर बिना मजदूरों को भी इस योजना में शामिल किया गया, चाहे उनके पास पहचान पत्र या प्रमाण पत्र नहीं था। इसमें सर्वे हुआ था, इसमें सर्वे हुआ था। सर्वे में मैं भी शामिल था। अब सर्वे क्या था, पार्षद लिस्ट लेके आया कि ये ये लोग हैं और उनको लिस्ट बना दी गई। यही सर्वे। हमें लगा कि हाँ ये आदमी वास्तव में कमजोर है या इसका ये काम करता है, वास्तव में ये काम करता है। नाम लिख दिया, मोबाइल नंबर, आधार नंबर वगैरह सारी डिटेल दे दी, प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं है। सर्वे के दौरान, कब? सर्वे के दौरान ये काम करना किया गया, जिसमें सर्टिफाइड की सर्टिफाइड सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड की जरूरत नहीं है। जिला रोजगार केंद्र में जो पंजीकृत नागरिक थे वो आवेदन कर सकते थे, जो इस काम के लिए जिला नियोजन केंद्र में मतलब वहाँ उन्होंने आवेदन कर रखा है और वो कोई काम कर रहे हैं, लेकिन उनकी मासिक आय पंद्रह हजार से अधिक नहीं होनी चाहिए। किसकी? हाँ, इनमें जो काम करने वालों की, ध्यान रखना, केवल इनकी बात की जा रही है। जिला रोजगार केंद्र हैं, हाँ, जाते एकदम सामने, हाँ, लाइन लगती थी, फिर फॉर्म लिया जाता था, फिर उसको भरा जाता था, नाम लिखा था, बिल्कुल मिलते थे। जब ऑफलाइन होता था वो भी एक टाइम था, भीड़ तक लगती थी ज़बरदस्त, एक जने को एक ही फॉर्म मिलता था, दो नहीं मिलते थे, पता नहीं फॉर्म भर के कलेक्टर न बन जाए सीधा ये एक फॉर्म एक जने को, हाँ, रजिस्टर में एंट्री। और तो क्या होता था उस दौरान, आधार वगैरह तो थे नहीं। ऐसे आवेदक जिनकी कुल पारिवारिक आय कुल पारिवारिक आय पचास हजार या उससे अधिक है तो उन्हें इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। मासिक आय पचास हजार से अधिक है तो लाभ नहीं मिलेगा। समझ गए? यहाँ तक कुछ ज्यादा है क्या? सामान्य बातें हैं। ऐसे व्यापारी जो स्थानीय शहरी निकाय, आ, ये पेरी अर्बन क्या है?
कौन से वाले? हाँ, शहर के आसपास ग्रामीण है। हाँ, ये उदराम सर हो गया, श्रीराम सर, श्रीराम सर तो शहर में ही आ जाते हैं। हाँ, रोज शहर में आते हैं और रहते गाँव में ही हैं और काम यहाँ करते हैं, या ग्रामीण क्षेत्र में कार्यरत है। उन्हें शहरी स्थानीय निकाय टाउन वेडिंग कमेटी द्वारा सिफारिश पर प्रमाण पत्र दिया जाएगा और इसमें वे चयनित हो सकते हैं। ये वो कमेटी है, ये वो कमेटी है। कैसे? हाँ, नहीं पूछ सकते हैं तो। हाँ, इसमें कौन कौन थे? नहीं, ये जरूरी नहीं, वो तो हाथ बनी थी। हाँ हाँ, बाकी पूछ सकते हैं। बाकी प्रश्न एक आना है, हाईएस्ट एक आना है, एक आठ योजना है तो मान लेते हैं आठ प्रश्न आने। नहीं तो ये मना थोड़ी है कि योजना का प्रश्न यही आएगा, फर्स्ट पेपर में, फर्स्ट पार्ट में भी तो आ सकता है, मना थोड़ी है करंट का है, लेकिन चांस थोड़े कम है, लेकिन मना नहीं है कि वहां दिया था आप यहाँ क्यों पूछ लिया, पूछ लिया नहीं, बड़ी बात है। पारिवारिक आय कितनी होनी चाहिए? पचास हजार से अधिक, पचास हजार है या उससे अधिक है तो वो पात्र नहीं होंगे। जो कमाया है वो खाओ। चले आगे। अब लाभार्थियों की पहचान कैसे होगी? पहचान कैसे होगी लाभार्थियों? जिले के स्ट्रीट वेंडर, बेरोजगार, अनौपचारिक सेवा व्यापार में संलग्न नागरिकों की पहचान की गई। अनौपचारिक का मतलब जो कोई जिनके काम करने कोई नियमावली नहीं है, जो रजिस्टर्ड नहीं है, डेली जो गए हैं तो कमाएँगे वरना आय का साधन नहीं है। एसटी, एससी, ओबीसी वर्ग के ऐसे व्यापारी जो गलियों में काम कर रहे हैं, उन्हें शहरी निकाय द्वारा प्रमाण पत्र या पहचान पत्र दिया गया हो, वो इसके पात्र होंगे। एसटी, एससी और ओबीसी को। जनरल यहाँ कहीं नहीं लिखा है कि जनरल को दिया जाएगा, है क्योंकि जनरल पैसे वाला है, ऑलरेडी पैसे वाला है। जनरल पैसे, स्वर्ण पैसे वाले हैं सारे।
देखो, उन सभी S T S C O B C वर्ग के व्यापारियों की पहचान की गई जिन्हें सर्वे के बाद व्यापार प्रारंभ किया और स्थानीय शहरी निकाय या टाउन वेडिंग कमेटी द्वारा उसको प्रमाण पत्र दे दिया गया कि हाँ ये इसके पात्र हैं। इसका सर्वे के बाद भी अगर कुछ ने व्यापार शुरू किया है तो उसको पैसे दिए जाएंगे। जनरल में यहाँ जनरल नहीं है कोई भी, ये ध्यान रख लें, न ई डब्ल्यू एस है कोई। जो ये जो कैटेगरी बता रखी है तीन, ऐसे व्यापारियों की पहचान की गई जिनका सर्वे के दौरान चयन किया लेकिन उनके पास पहचान पत्र या आईडी नहीं थी, जो मैंने बताया था पहले, कुछ भी नहीं है लेकिन सर्वे हुआ कि ढूंढो कौन कौन है, तो उनके लिए पास पहचान पत्र की जरूरत नहीं है, लिस्ट में नाम आ गया तो उसको इस लाभ मिल सकता है, लेकिन सबको लाभ नहीं मिला था। बीकानेर में कम से कम चालीस हजार टैक्सी है, कितनी? चालीस, ज़्यादा ही होगी, कम नहीं होगी इससे। तो देख लो एक ही शहर में हो गए, देने पाँच लाख है। तो टैक्सी वालों क्या आई थी, आई थी क्या उस दौरान? कोई आई नहीं थी। है? पहले आओ पहले पाओ। अब ऋण देने वाली योजना बैंक कौन सी है, संस्थाएं, यहाँ तक ठीक है क्या? ये सारी बैंक है ऋण देने वाली, ये कहाँ से मिलेगा? Regional rural bank, regional rural bank, small finance bank, cooperative bank, non banking finance company, non banking जो बैंक का काम नहीं करती है लेकिन फाइनेंस करती है, केवल फाइनेंस करने वाली। अनुसूचित कॉमर्स बैंक, यानी जो भारत सरकार की जो शेड्यूल्ड बैंक है, भारत सरकार की जो अनुसूचित बैंक है, तो कॉमर्शियल आरबीआई के द्वारा, भारत सरकार की आरबीआई के द्वारा, सारी सरकारी बैंक नहीं, यहाँ अनुसूचित सारी नहीं है प्राइवेट, कुछ कुछ ही है।
ध्यान रखना इन बैंकों का ध्यान रखना। Regional small cooperative non banking finance company, अनुसूचित कॉमर्स बैंक, कॉमर्शियल बैंक। कौन सी योजना? इंदिरा क्रेडिट कार्ड योजना, शहरी योजना। चले आगे, कहाँ तक है? क्रेडिट कार्ड की गारंटी क्या है? योजना में दिया गया ऋण credit card guarantee fund trust for micro and small enterprises के अंतर्गत शामिल होगा। ये जो ऋण दिया गया है इस योजना के अंतर्गत होगा। क्या? Credit card fund trust for micro and small enterprises, जो छोटे छोटे उद्योग काम करने वाले हैं ना, उनके लिए उस योजना के अंतर्गत शामिल होगा। फंड द्वारा दिया जाने वाला क्रेडिट कार्ड की फीस 0.85% से लेकर 2% तक होगी। 0.85 से 2% तक की इनकी फीस होगी। किसकी? फंड द्वारा दिए जाने वाला क्रेडिट गारंटी पर फीस। आवेदन शुल्क नहीं है ये, आवेदन शुल्क नहीं है। लाभार्थी को जीएसटी का भुगतान भी करना पड़ेगा, लेकिन इसका भुगतान सरकार द्वारा किया गया। ऋण पर ब्याज भुगतान, अब जो पैसे जिसको लाभ मिला है वो तो ऋण ब्याज नहीं दे रहा है, लेकिन बैंक फोकट में देगी क्या? बैंक तो ब्याज लेगी या फोकट में देगी ना? बैंक को तो ब्याज चाहिए, तो कौन देगा ब्याज? राज्य सरकार देगी। कितना परसेंट? दस परसेंट। कम ही है। अगर इस ब्याज में किसी को पैसा मिल जाए तो कम है ब्याज। ब्याज भुगतान कौन करेगा? राज्य सरकार करेगा दस प्रतिशत की दर से। आवश्यक दस्तावेज क्या चाहिए? देखो, जितने भी आपके पास है वो सारे दस्तावेज ले जाओ। चले आगे, ये लंबी लिस्ट है। मोबाइल नंबर, बिना मोबाइल नंबर के नहीं होगा, पड़ोसी का दे दो चाहे। आधार कार्ड, मूल निवासी, मूल निवासी चाहिए ही चाहिए। आय प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, पहचान पत्र और पासपोर्ट साइज के फोटो। कौन चिल्ला रहा है? पैसे नहीं पूछेंगे ये, ये, ये नहीं पूछे जाएंगे। नहीं पूछे जाएंगे। चांस यही है कि योजना किसके लिए थी ये पूछ सकते हैं। नोडल कौन है, प्रमाण पत्र कौन दे रहा है, उपखंड अधिकारी एसडीएम दे रहा है, सत्यापन वही करेगा। कितने दिन में आवेदन की जांच? पंद्रह दिन में पूरी की जाएगी। और जांच ऋण देने वाली संस्था फिर जांच करेगी। पहले तो कौन, नगर निगम, नगर पालिका, नगर परिषद जो भी है एजेंसी, वो जांच करेगी। फिर वो डॉक्यूमेंट है वो बैंक में भेजे जाएंगे, बैंक फिर जांच करेगी ये कहीं पहले, हाँ इसका हिसाब किताब गड़बड़ाया तो नहीं है, वो देखेगी पहले। हाँ सिबिल रिपोर्ट देखेगी कि पहले कहीं खाया हुआ पैसा तो नहीं है। फिर वो उसको स्वीकृति प्रदान करेगी और स्वीकृति प्रदान करने में सात दिन का समय लेगी वो। आवेदन के बाद यानी लगभग बाईस दिन के बाद आपको पूरे पचास हजार रुपये का ऋण मिलेगा। कितने हजार का? पचास हजार का।
कौन सी योजना थी? इंदिरा गांधी शहरी क्रेडिट कार्ड योजना। क्रेडिट कार्ड कार्य, क्रेडिट कार्ड तीन कार्य दिवस में दिया जाएगा। आवेदन किया पंद्रह दिन, पंद्रह दिन के बाद बैंक लेगी सात दिन का समय, सात दिन के बाद उसको वो हो गया हाँ फाइनल हो गया, फिर उसको एक कार्ड दिया जाएगा तीन कार्य दिवस में। चार छुट्टी आ गई तो सात दिन में, चार दिन छुट्टी हो गई ना, चार प्लस तीन सात दिन। कार्य दिवस का मतलब जिस दिन सरकार का ऑफिशियल डे हो उस दिन। आवेदन की तारीख से 25 दिन में के भीतर ऋण स्वीकृत किया जाएगा। तो सामने हो गए ना, पंद्रह और सात बाईस, बाईस और तीन पच्चीस दिन हो गए। पच्चीस दिन में आपको ऋण मिल जाएगा पूरे पचास हजार। पुनर्भुगतान कैसे करना है? आप पुनर्भुगतान नगद कर सकते हो, बैंक में जाके जमा करवा दो, ऑनलाइन कर सकते हो, यूपीआई के माध्यम से कर सकते हो। पुनर्भुगतान में स्थानीय निकाय के अधिकारियों द्वारा सहयोग उपलब्ध करवाया जाएगा। मतलब कोई भी कैसे जमा करवाना है, कहाँ करना है, उसके लिए सहयोग है। सहयोग का मतलब पैसे नहीं दे रहे हैं कि ले कम है पाँच हजार रुपये मेरे से ले जा, ऐसे कोई नहीं देता है अधिकारी तो विशेष करके। आम आदमी अपने जैसे तो दे दे कि कोई बात नहीं बेचारा, बाकी कोई नहीं देता है। और सही भी है, क्योंकि अगर आप देखो मेरा कॉन्सेप्ट है, आप इसको अदरवाइज न लें। हाँ, और बहुत जल्दी ठगते हैं वो तो, बहुत जल्दी ठगे जाते हैं। कई बार आता है ना अखबार में, एसडीएम साहब को लगी चंपत चार लाख की, एसडीएम साहब उसको पैसों को ज़्यादा करना चाहते थे, चार लाख पड़े हैं आठ लाख करना चाहते थे। <laughs> वही तो कह, तो इसलिए थोड़ा सा डरते हैं। ऋण पुनर्भुगतान में स्थानीय निकाय के अधिकारियों द्वारा सहयोग उपलब्ध करवाया जाएगा, किसी प्रकार की तकनीकी हेल्प है ये। ये योजना क्या हो गई, खत्म हो गई क्या?
आसान थी। हाँ है ना? स्क्रीन कमेटी आई नहीं नहीं इसमें। हाँ वो नगर निकाय के हाँ ईओ भी था उसमें नगर पालिका क्षेत्र में। इसमें रह गई इसका मतलब। चलो, बता देंगे। इसमें एक कमेटी बनी हुई थी। हाँ वो, वो वही है वही है। नहीं वो नाम आया था केवल। कर लेंगे। वो जो मैंने पीडीएफ डाली उसमें है वो देखना। कहाँ पर? टेलीग्राम पर मैंने पीडीएफ डाली है योजनाओं की। हाँ। सब पे डाली अब एकदम। सब कुछ फ्री है अब। हाँ हाँ। ईओ का हाँ उपखंड अधिकारी भी होगा।